कितना ज्यादा वेट और कितनी ज्यादा हाइप क्रिएट की गई थी Thor love and thunder movie को लेकर, तो क्या ये वर्थ इट थी? तो इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। Thor love and thunder movie का जब ट्रेलर रिलीज किया गया था उस वक्त गोर का जो करेक्टर जिसको प्ले किया था Christian Bale ने, तो वहां पर उस करेक्टर को देखकर काफी ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा था, काफी ज्यादा उम्मीदें मैंने लगा ली थी, खासकर एक करेक्टर की वजह से, सिर्फ और सिर्फ गोर जो नाम का जो करेक्टर और इवन जिसको प्ले कर रहे थे Christian Bale, उनकी वजह से मुझे इस मूवी से काफी ज्यादा उम्मीदें हो गई थी और मैं सिर्फ और सिर्फ Christian Bale की वजह से ये मूवी देखने गया था। स्टोरी पर फोकस करते हैं तो यहां पर Thor रिटायर हो जाते हैं, अपने अंदर को खोजने के लिए वो पहाड़ों पर तपस्या करने पहुंच जाते हैं, लेकिन जो मुसीबत है उनका पीछा नहीं छोड़ती है और एक गोर नाम का जो करेक्टर इसके अंदर जो दिखाया गया है वो देवताओं को मारना शुरू कर देता है। उसके पीछे का रीजन जो है वो हमें देखने को मिलता है और वो थोड़ा बहुत हमें जस्टिफाई कर पाता है, लेकिन थोड़ा बहुत ही, जहां पर हमें लगता है कि यार इस गोर करेक्टर को काफी ज्यादा टाइम देना चाहिए था ताकि इसका करेक्टर डेवलपमेंट अच्छे से हो, हम इससे से कनेक्ट हो पाए और जो भी इसके अंदर एंगल दिखाया गया है गोर के पर्सपेक्टिव से वो भी हम बहुत अच्छे से समझ पाए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, जो सबसे ज्यादा बुरा लगता है इस मूवी में। फिर इसके अलावा जेन, जिसको एक तरीके से लेडी Thor के रूप में रिप्रेजेंट किया गया था ट्रेलर में, तब ये सोचने पर मजबूर हो गए थे कि भैया ये हथौड़ा कैसे उठा पा रही हैं। अब यहां पर हमें उसका रीजन पता चलता है। काफी अच्छा लगा वो वाला सीन मुझे देखकर, मुझे बहुत पसंद आया था। मूवी में ज्यादातर फोकस कॉमेडी की तरफ कर दिया गया है, फनी सीन डालने के ऊपर कर दिया गया है। हाँ, MCU ऐसा करता आया है, लेकिन इस बार तो कुछ ज्यादा ही कर दिया है। मतलब कि यहां पर हमें मैच्योर या सीरियस चीजें बहुत कम और कॉमेडी की तरफ ज्यादा चीजें हमें नजर आती हैं। कहीं कहीं पर हंसी आती है, लेकिन जब ये चीजें कंटिन्यूटी में रहती हैं तो थोड़ा बहुत हम इरिटेट हो जाते हैं इस चीज से कि यार यहां पर हमें कॉमेडी की नहीं, सीरियस एक मैच्योर यहां पर उस सीन की जरूरत थी, लेकिन वैसा नहीं होता है। और Thor को तो भाई साहब बस ऐसे आ, मतलब उसको कुछ पता ही नहीं है, बस किए जा रहा है। वो वाला जब करेक्टर हम देखते हैं तो और ज्यादा बुरा लगता है। और फिर इसके अलावा जो मूवी की जो लेंथ है वो दो घंटे भी नहीं रखी गई है, यानी दो घंटे से एक मिनट कम है। अब यहां पर अगर आप आउटर इंट्रो हटा दें तो और ज्यादा टाइम कम हो जाता है, जो मुझे अटपटा सा लगा ये देखकर, जहां पर इतना कुछ हमें देखने को मिलने वाला था मूवी में, अब इसकी लेंथ दो घंटे से कम क्यों रखी गई है। और ऐसा ही आपने जो डॉक्टर स्ट्रेंज की जो सेकंड मूवी आई थी उसके अंदर भी देखा था कि उसकी भी लेंथ कम रखी गई थी। और अगर इन दोनों मूवीज को अगर आप देखते हैं जो इनकी लेंथ कम की गई है तो ऐसा लगता है कि यार ऑडियंस की वजह से ये सारी चीजें कम की जा रही हैं कि ऑडियंस को कुछ चीजें पसंद नहीं आ रही हैं, जिसके चलते MCU अपनी मूवीज की जो लेंथ है वो कम कर रहा है। इवन बनाई तो उन्होंने पूरी होती है, लेकिन बाद में जनता को ध्यान में रखते हुए वो चीजों को कट कर रहा है। ओवरऑल अगर मूवी की मैं बात करूं तो मूवी के वीएफएक्स अच्छे हैं, जो फनी स्टोरी इसके अंदर रखने की कोशिश की, जो जहां पर थोड़ी बहुत हमें हंसी आ जाती है और जहां पर हमें करेक्टर की एक सीरियसनेस की जरूरत थी वो हमें बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलती है। गोर जो करेक्टर है जिसको प्ले Christian Bale ने किया है उसका सही से यूज नहीं किया गया है। इवन जो Thor इतना पावरफुल करेक्टर है उसको भी बुद्धू तरीके से दिखाना वो बहुत ज्यादा चुभता है यार मुझे। तो मैं इसको वन टाइम ही कंसिडर करूंगा। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा फाइव आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने ये मूवी देख रखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों ने मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो आप जा सकते हैं अपनी फैमिली के साथ, कोई भी ऐसा सीन इसके अंदर है नहीं सिवाय इसको छोड़ के, खैर वो भी है। चल बस आज के लिए इतना। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।